हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है नरेंद्र और मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं YouTube channel account sure solution में। आज का अपना टॉपिक है बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो दोस्तों, आज के टॉपिक में मैं आपके लिए बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं। इन्फॉर्मेशन क्या है डिटेल तरीके से मैं आप लोगों के लिए बताऊंगा। तो काफ़ी लोगों का कॉल्स आता है तो उनका कहना ये होता है कि सर आप क्या-क्या काम करते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक लोगो लगा दिया है Busy Accounting Software को, जैसे मेरी कंपनी में ओपन करता हूँ तो मेरे सामने इस तरीके से दिखाई देता है। मैं क्या-क्या काम करता हूँ तो यहाँ पे लिखा हुआ है add on, report validation, WhatsApp message, loyalty point, website, mobile application, bank import, add on. इस तरह का काम करते हैं बीजी से संबंधित, Busy Accounting Software से संबंधित सभी प्रकार का मैं काम करता हूं। तो दोस्तों आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। आपके सहयोग से अपने जो सब्सक्राइबर्स है 8000 पार हो चुके हैं और अपना जो कंटेंट है ओनली Busy Accounting Software की ही वीडियो मैं अपना जो चैनल है उस पर अपलोड करता हूं। और अपने पास ये सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि ओनली एक ही सॉफ्टवेयर के जितने भी वीडियोज मैंने बना रखे हैं अभी तक के 440 445 के लमसम जितने भी वीडियोज हो चुके हैं वो सारे Busy Accounting Software के वीडियो हैं। और जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं वो भी Busy Accounting Software यूज करने वाले पर्सन्स हैं। तो आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद जो आपके सहयोग से अपने 8002 सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं। तो दोस्तों आ जाते हैं अपने टॉपिक पर। टॉपिक क्या है, सभी लोगों की जो समस्या है वो कहाँ पे आके रुक जाती है कि हमें प्रॉफिट मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। तो यहाँ पे मैं बिल्कुल प्रैक्टिकल करके बताऊंगा। एक प्रोडक्ट मैं परचेज करूंगा, उसके बाद मैं सेल करूंगा, प्रॉफिट मुझे कहाँ नज़र आता है और किस तरीके से नज़र आता है उसको मैं वेरीफाई कराऊंगा आप लोगों के लिए। मैंने जो प्रोजेक्ट बनाया है उसके अंदर क्या होगा कि आप सेल्स बिल बनाते टाइम पे ही आपको पता चल जाएगा कि इस बिल के अंदर मैंने कितना प्रॉफिट कमाया है। और सभी लोगों का यही प्रॉब्लम्स है। अभी कोई भी क्लाइंट आपसे माल लेता है, उसका दस हज़ार का बिल बना या दस हज़ार पाँच सौ रुपये का बिल बना, तो वो क्या करता है कि जैसे अभी लाइट फिटिंग का है, कुछ हार्डवेयर का जैसे काम होता है या किसी भी तरह का अगर काम होता है, या फिर आपका मेडिकल स्टोर है, बहुत से जो पर्सन है वो क्या करते हैं कि दस हज़ार दो सौ का बिल हुआ है तो दस हज़ार दो सौ आपको नहीं देंगे, वो राउंड फिगर में आपको दस हज़ार देंगे। तो आप लोग बिल बनाते टाइम पे पता लगा सकते हैं कि इस बिल के अंदर मैंने कितना प्रॉफिट कमाया है।
तो इसी के बारे में डिस्कस करेंगे। मैं यहाँ पे एक परचेज इनवॉइस चढ़ाता हूँ और बिल्कुल प्रैक्टिकल करके मैं आप लोगों के लिए बताता हूँ कि ये जो प्रोजेक्ट है किस तरीके से काम करता है। मैंने क्या किया, आज की डेट एंटर करी, दो छः डेट एंटर करी। तो दोस्तों यहाँ पर एक परचेज इनवॉइस चढ़ा के मैं आपके लिए बताता हूँ और प्रॉफिट किस हिसाब से कैलकुलेशन होता है। यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, एक कंपनी है, बीजी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर कंपनी है, जिससे मैं माल परचेज करता हूँ। ये एक डेमो के रूप में मैं आप लोगों के लिए बता रहा हूँ। यहाँ पे मैंने क्या किया, एक मोबाइल परचेज किया। यहाँ पे मोबाइल का एक क्वांटिटी परचेज किया है और मैंने पचास हज़ार पाँच सौ रुपये का एक मोबाइल परचेज किया, जिसका जो अमाउंट है उनसठ हज़ार पाँच सौ नब्बे रुपये उसका टोटल अमाउंट हुआ है और पचास हज़ार रुपये इसका विदाउट जीएसटी अमाउंट हुआ है। इससे आपको इजीली समझ में आ जाएगा कि मैं किस पॉइंट की बात कर रहा हूँ। यहाँ पे मैंने एक नॉर्मल एक आइटम परचेज किया है, उसका जो रेट लगाया है पचास हज़ार पाँच सौ रुपये। अब मैं इसको पहले सेव करता हूँ। मैंने सेव किया। सेव करने के बाद इसी तरीके से आप परचेज का इनवॉइस चढ़ाते हैं। मैं क्या करता हूँ, अब एक सेल्स का इनवॉइस जनरेट करता हूँ। सेल्स इनवॉइस जैसे मैंने डेट एंटर करी, उसके बाद मैंने यहाँ पे कस्टमर का नाम लिखा, Narendra Kumar, एंटर किया। आइटम का नाम जैसे ही मैं लिखूंगा, एंटर किया। एंटर करते ही मेरे सामने एक तो क्या दिखा रहा है, उनसठ हजार पाँच सौ नब्बे रुपये का ये आइटम परचेज किया है। लास्ट जो आपने परचेज किया है उनसठ हजार पाँच सौ पचास रुपये का परचेज किया है। अब मैं क्या करता हूं कि उनसठ हजार का अगर मैंने मोबाइल खरीदा है तो मैं इसको साठ हजार, इकसठ हजार, बासठ हजार में कुछ तो बेचूंगा। दो परसेंट, तीन परसेंट जो भी आपकी नॉर्मल जो रेट रखते हो। अगर सपोज करो मैं इसको बासठ हजार रुपये में अगर सेल करता हूं तो मेरे सामने इसका जो प्रॉफिट है, लास्ट का जो कॉलम है कस्टमाइजेशन करके ये एक नया कॉलम जनरेट किया है और इसका जो अमाउंट हुआ है, यानी मैंने कितना पैसा कमाया यहाँ पर, अगर उनसठ हजार पाँच सौ नब्बे रुपये का मैंने प्रोडक्ट परचेज किया है, इसको मैं बासठ हजार रुपये का अगर मैं बेचता हूँ तो मैंने कितना पैसा कमाया, चौबीस सौ दस रुपये। और ये बिल्कुल परफेक्ट कैलकुलेशन है। इसको मैंने क्या किया, सेव किया। सेव करने के बाद अब मैं क्या एक दूसरा प्रोडक्ट परचेज करता हूं और उसको भी प्रैक्टिकल करके आपके लिए बताता हूं। यहाँ पे नेक्स्ट परचेज मैंने एंटर करी, परचेज की डेट एंटर करी, इसके बाद परचेज का इनवॉइस नंबर एंटर किया। मैंने यहाँ पे बीजी इन्फोटेक सेलेक्ट किया।
इसके बाद मैं क्या करता हूँ, एक मोबाइल ऐप, यहाँ से मैंने मोबाइल ऐप लिखा, ठीक है, मोबाइल ऐप ये पीस में परचेज करना चाहता हूँ, 18% जीएसटी है, ठीक है। यहाँ पे एंटर किया, एंटर करने के बाद एक नया मोबाइल ऐप में परचेज करना चाहता हूँ। मैंने क्या किया, 10 क्वांटिटी परचेज करी। इसका जो अमाउंट है, कितना अमाउंट है, जैसे सपोज करो इसका 2400 प्लस जीएसटी इसका रेट है। मैं क्या करता हूँ, परचेज के अंदर डिस्काउंट का ऑप्शन चालू कर देता हूँ। मेरे को कितना परसेंट मिला है, 10% का डिस्काउंट मिला है। एंटर किया, इक्कीस सौ साठ रुपये प्लस जीएसटी। इस डिस्काउंट को मैं हटा देता हूँ, ठीक है। यहाँ से मैंने क्या किया, सेव किया। अब मुझे बनाना है सेल्स का इनवॉइस। यहाँ पे एंटर किया, एंटर करने के बाद कस्टमर का नाम लिखा Narendra Kumar, एंटर किया। एंटर करने के बाद मोबाइल ऐप मैंने सेलेक्ट किया, पच्चीस सौ अड़तालीस रुपये अस्सी पैसे इसका कॉस्ट है, यानी इक्कीस सौ, इक्कीस सौ साठ इंटू अट्ठारह परसेंट अगर करते हैं तो पच्चीस सौ अड़तालीस रुपये अस्सी पैसे। इसका कैलकुलेशन बिल्कुल सही तरीके से आ चुका है। अब मैं क्या करता हूँ, एक मोबाइल को अगर सत्ताईस सौ रुपये का अगर मैं बेचता हूँ मोबाइल एप्लीकेशन को, तो मुझे एक पीस में कितना पैसा मिला है, एक सौ इक्यावन रुपये पचास पैसा मुझे प्रॉफिट मिला है और इसका टोटल भी यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। इसके अलावा और भी एग्जाम्पल मैं लेता हूँ। देखो ये सारी चीज़ें मैं इसलिए बता रहा हूँ कि काफ़ी लोगों का यही प्रॉब्लम्स रहता है कि मैं कितना प्रॉफिट कमा रहा हूँ। हर वाउचर पे उसको पता चल जाएगा। जैसे आप इनवॉइस को ओपन करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि मैंने कितना प्रॉफिट कमाया है। मैंने यहाँ पे एक मोबाइल भी मैं लेता हूँ वापस से, नोकिया का मोबाइल परचेज किया, एंटर किया। यहाँ पे उनसठ हज़ार रुपये का मैंने उनसठ हज़ार पाँच सौ नब्बे का परचेज किया, बासठ हज़ार रुपये मैंने लिखा, एंटर किया। तो मेरे सामने इसका जो प्रॉफिट टोटल काउंट होके आ रहा है पच्चीस सौ इकसठ रुपये बीस पैसे मैंने इस पे कमाए हैं। अगर मेरे पास बजट है तो मैं डिस्काउंट दे सकता हूँ। जैसे आपने कुछ भी लाइन अगर आपने बना रखी है पाँच परसेंट की, दो परसेंट की, एक परसेंट की, जो भी आपने लाइन बना रखी है तो आपको कैलकुलेशन करने के बाद पता चल जाएगा कि मेरे को कितना रुपया इसमें प्रॉफिट मिल रहा है। मैं क्या करता हूँ, एक एग्जाम्पल और भी लेता हूँ। क्या लेता हूँ, परचेज पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पे मैंने इनवॉइस नंबर एंटर किया, बीजी इनपुटेक। यहाँ पे मैं एक आइटम क्या लेता हूँ, शुगर सेलेक्ट किया मैंने, sugar S U G A R, sugar select किया। और मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे केजी में सेलेक्ट करूँगा और इसका जो भी टैक्स रेट है, सपोज करो मैंने पाँच परसेंट डाला, एंटर किया। इसके बाद मैं क्या करता हूँ, पाँच हज़ार के जी शुगर परचेज करता हूँ, तीस रुपये के हिसाब से दो परसेंट मुझे प्रॉफिट मिला है। उनतीस रुपये चालीस पैसे प्लस जीएसटी का मैंने आइटम परचेज कर लिया है। उनतीस रुपये चालीस पैसे इंटू जीरो पॉइंट फाइव तीस रुपये सत्तासी पैसे का एक केजी मेरे को पड़ा है, किसमें, घर में पड़ा है, ठीक है। यहाँ से मैंने सेव किया। सेव करने के बाद वापस से मैं सेल करने जाता हूँ। मैंने डेट एंटर करी, कस्टमर का नाम लिखा Narendra Kumar, एंटर किया। एंटर करने के बाद शुगर सेलेक्ट किया। मैं क्या करना चाहता हूँ, 2000 केजी में बेचना चाहता हूँ। मैंने किस रेट में परचेज किया था, मेरे सामने आ चुका है तीस रुपये सत्तासी पैसे। अब मैं इसको चौंतीस रुपये में बेचना चाहता हूँ या बत्तीस रुपये में बेचना चाहता हूँ या इकतीस रुपये पचास पैसे में अगर मैं बेचना चाहता हूँ। मैंने रेट सेलेक्ट किया। रेट सेलेक्ट करने के बाद मैं अगर 2000 केजी अगर शुगर बेचता हूँ तो मुझे कितना प्रॉफिट होगा, बारह सौ साठ रुपये मुझे मिलेंगे। तो इस तरीके से आपका जो भी वाउचर है, अभी मैं अगर इसमें दो आइटम सेलेक्ट करता हूँ, एक आइटम मैंने सेलेक्ट किया, इसका पचास रुपये लिखा, इसके बाद दूसरा आइटम सेलेक्ट किया, मैंने यहाँ बीस किलो लिखा और इसका पैंतालीस रुपये लिखा। तो मेरे पास जितना भी प्रॉफिट मिल रहा है इस बिल को बनाने पर मुझे कितना प्रॉफिट मिल रहा है तो वो यहाँ पे आपके सामने शो हो जाएगा। इससे क्या होगा, इससे आप एक तरीके से आपके बिजनेस को वेरीफाई कर सकते हैं कि मुझे इसमें जो मेरा बिजनेस में जो कर रहा हूँ इस पे मुझे प्रॉफिट मिल रहा है। तो दोस्तों इसी तरह की हेल्पफुल वीडियो देखने के लिए आप मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन प्रेस कर ले ताकि नई वीडियोज के नोटिफिकेशंस आपको मिल सके। अगर आपको किसी भी तरह का कस्टमाइजेशन का काम कराना है तो आप लोग मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा जो कॉन्टैक्ट नंबर है eight triple zero nine two double nine two eight. तो दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नए टॉपिक के साथ। Thank you.